नमस्कार। प्रभासाक्षी के साप्ताहिक समाचार कार्यक्रम हफ्ते दर हफ्ते में मैं रम्या आप सबका स्वागत करती हूँ। आइए डालें एक नजर उन सभी खबरों पर जो इस सप्ताह सुर्खियों में रहीं। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने सोमवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख मोहन भागवत पर निशाना साधते हुए कहा कि उन्होंने देश की सेना का अपमान किया है। गौरतलब है कि संघ प्रमुख ने रविवार को कहा था कि अगर जरूरत पड़ी तो देश के लिए लड़ने की खातिर आरएसएस के पास तीन दिन के भीतर सेना तैयार करने की क्षमता है। जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने राज्य में हिंसा पर लगाम लगाने के लिए आज भारत और पाकिस्तान के बीच नए सिरे से बातचीत की पैरवी की। हालाँकि उप मुख्यमंत्री निर्मल सिंह ने कहा है कि मुख्यमंत्री की यह राय निजी है और इस बारे में कैबिनेट में कोई चर्चा नहीं हुई। राजस्थान सरकार ने किसानों के अल्पकालीन फसली ऋण में पचास हजार रुपए तक के कर्ज माफ करने की घोषणा की है। इसके साथ ही राज्य में विभिन्न वर्गों को साढ़े छह सौ करोड़ रुपए की राहत देने का भी बजट में प्रस्ताव किया गया है। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने सोमवार को राज्य विधानसभा में 2018-19 का बजट पेश करते हुए यह घोषणा की। बजट में कोई नया कर नहीं लगाया गया है। गुजरात के युवा विधायक अल्पेश ठाकुर ने कहा है कि मध्य प्रदेश में इस साल होने वाले चुनाव में सत्तारूढ़ भाजपा को हराने के लिए हाल ही में हुए गुजरात विधानसभा चुनाव की तर्ज पर अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लोगों को एकजुट किया जाएगा। फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि पाकिस्तान इस झूठी उम्मीद में जी रहा है कि वह कभी कश्मीर पर कब्जा करेगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस प्रमुख ने जोरदार तरीके से कहा, कश्मीर भारत का अभिन्न अंग था, है और रहेगा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत के संघ के स्वयं सेवकों की तीन दिन में सेना तैयार करने संबंधी बयान का बचाव करते हुए सोमवार को कहा कि कोई नागरिक या नागरिक संगठन देश की सीमा की रक्षा के लिए अगर अपनी तत्परता दिखाता है तो यह ठीक है। सीआरपीएफ के एक शिविर पर हमला करने की आतंकवादियों की कोशिश के नाकाम होने के बाद सुरक्षा बलों और लश्कर के दो आतंकियों के बीच 32 घंटे चली मुठभेड़ मंगलवार को दोनों आतंकियों के ढेर होने के बाद समाप्त हो गई। पंजाब नेशनल बैंक में बुधवार को करीब 11,400 करोड़ रुपए के घोटाले का मामला सामने आया है। यह घोटाला कथित रूप से हीरा कारोबारी नीरव मोदी ने किया है। इस घोटाले में कई बड़ी आभूषण कंपनियां मसलन गीतांजलि, गिन्नी और नक्षत्र भी विभिन्न जांच एजेंसियों की जांच के दायरे में आ गई है। नीरव मोदी फिलहाल स्विट्जरलैंड में है। वह 1 जनवरी 2018 को देश छोड़कर चले गए थे।
उनके खिलाफ सीबीआई ने लुकआउट सर्कुलर जारी किया है और ईडी ने कार्रवाई करते हुए नीरव मोदी के घर और दफ्तरों पर छापेमारी की कार्रवाई की है। नीरव ने अपना पक्ष रखते हुए कहा है कि वह छह महीने में सारा बकाया चुका देंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने बुधवार को कहा कि प्रदेश सरकार राष्ट्रीय राजधानी के निवासियों को जल्द ही निशुल्क वाईफाई इंटरनेट सेवा उपलब्ध कराना शुरू करेगी। निशुल्क वाईफाई मुहैया कराना आम आदमी पार्टी का प्रमुख चुनावी वादा था। सरकार ने कहा है कि अस्पतालों में डॉक्टरों की सलाह पर वहाँ भर्ती रोगियों को दिए जाने वाले भोजन पर किसी तरह का माल व सेवा कर यानी जीएसटी नहीं लगेगा। हालाँकि दाखिल नहीं किए गए रोगियों को अस्पताल द्वारा परोसे गए भोजन के कुल मूल्य पर कर चुकाना होगा। दिल्ली पुलिस ने इंडियन मुजाहिदीन के एक संदिग्ध आतंकवादी को गिरफ़्तार कर लिया है। यह आतंकी 2008 की बटला हाउस मुठभेड़ के बाद से ही फरार था। वरिष्ठ अधिकारी ने यह जानकारी दी। उच्च हिमालय क्षेत्र में स्थित हिंदुओं के पवित्र तीर्थ स्थान केदारनाथ मंदिर के कपाट शीतकाल के लिए छह माह बंद रहने के बाद श्रद्धालुओं के लिए इस वर्ष 29 अप्रैल को खुलेंगे। मंदिर समिति के प्रवक्ता डॉक्टर हरीश गौड़ ने यह जानकारी दी। अमेरिकी खुफिया प्रमुख ने आगाह किया कि पाकिस्तान छोटी दूरी के हथियारों सहित नए तरह के परमाणु हथियारों का विकास कर रहा है। नेशनल इंटेलिजेंस के निदेशक डेन कोट्स ने शनिवार को जम्मू में सुंजवान सैन्य शिविर पर हुए पाकिस्तानी आतंकियों के एक समूह के हमले के बाद यह टिप्पणी की है। प्रतिबंधित समूहों के खिलाफ कदम उठाने के दबाव में पाकिस्तान ने मुंबई हमले के मास्टरमाइंड हाफिज सईद द्वारा संचालित मदरसों और स्वास्थ्य केंद्रों पर कार्रवाई शुरू की है। सईद ने इस पर कहा है कि वह कार्रवाई के फैसले को अदालत में चुनौती देगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गुरुवार को विधान परिषद में विपक्ष पर अपराधियों के प्रति सहानुभूति व्यक्त करने का आरोप लगाते हुए कहा कि सूबे में पुलिस मुठभेड़ों का सिलसिला नहीं थमेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि यह सबको पता है कि अपराधियों को संरक्षण कौन देता है। उल्लेखनीय है कि योगी सरकार आने के बाद से प्रदेश में पुलिस के साथ अपराधियों की मुठभेड़ की 1200 घटनाओं में 40 दुरांत अपराधी मारे जा चुके हैं। चीन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अरुणाचल प्रदेश दौरे का कड़ा विरोध किया है, जिसे वह दक्षिणी तिब्बत बताता है। चीन ने कहा कि वह भारत के साथ राजनयिक विरोध दर्ज कराएगा। मोदी के गुरुवार को अरुणाचल दौरे की खबरों के बारे में पूछने पर चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता गैंग शुयांग ने कहा, चीन भारत सीमा के सवाल पर चीन का रुख नियमित एवं स्पष्ट है। सीपीएन यूएमएल अध्यक्ष केपी शर्मा ओली गुरुवार को दूसरी बार नेपाल के प्रधानमंत्री बन गए। गौरतलब है कि ओली के वामपंथी गठबंधन ने करीब दो महीने पहले हुए संसदीय और स्थानीय चुनाव में नेपाली कांग्रेस को हराया था। राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने पैंसठ वर्षीय ओली को देश का इकतालीसवां प्रधानमंत्री नियुक्त किया। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति जेकब जुमा ने अपनी सत्तारूढ़ पार्टी अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस के साथ चल रहे गतिरोध को खत्म करते हुए गुरुवार को राष्ट्रपति पद से इस्तीफा दे दिया।
एएनसी उन्हें पद से हटाने के लिए विपक्षी पार्टी के साथ मिलकर संसद में अविश्वास प्रस्ताव लाने की योजना बना रही थी। पुलिस ने एक आगामी मलयाली फ़िल्म के निर्देशक उमर लुलु के खिलाफ मामला दर्ज किया है। उनके खिलाफ यह कार्रवाई उरु अदर लव के एक गाने के बोल के खिलाफ दर्ज कराई गई शिकायत के बाद की गई है। शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया है कि गाना मुसलमानों की भावनाओं को आहत करने वाला है। इस एक गाने की वजह से ही अभिनेत्री प्रिया प्रकाश वारियर रातों रात सुपरस्टार बन गई है। जीवन में आत्मविश्वास एवं एकाग्रता का महत्व रेखांकित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को छात्रों से कहा कि हमेशा निरंतर प्रयासों एवं आत्मावलोकन से आत्मविश्वास आता है और उन्हें अपने दिमाग से ये ख्याल निकाल देना चाहिए कि कोई परीक्षा लेने वाला है और अंक देने वाला है, बल्कि उन्हें स्वयं अपना परीक्षक बनना चाहिए। परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम के माध्यम से दिल्ली में छात्रों से सीधा संवाद एवं अन्य क्षेत्रों के छात्रों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए संपर्क करते हुए मोदी ने कहा, आत्मविश्वास बहुत आवश्यक है, लेकिन आत्मविश्वास कोई जड़ी बूटी नहीं है कि मम्मी या कोई कह दे कि एग्ज़ाम में जाने से पहले ऐसा टैबलेट ले लेना और आ जाए। हर पल कसौटी पर कसने की आदत डालनी होगी। आत्मविश्वास हर पल प्रयासों के साथ आता है। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने शुक्रवार को दिल्ली पुलिस दिवस समारोह को संबोधित करते हुए जहाँ शहर पुलिस की पीठ थपथपाई, वहीं उसे अपराधों पर और लगाम कसने तथा ट्रैफ़िक व्यवस्था सुधारने के लिए सुझाव भी दिए। ईरान के राष्ट्रपति हसन रूहानी अपने हैदराबाद यात्रा के दूसरे दिन शुक्रवार को कुतुब शाही मकबरे पर गए। रूहानी शहर के गोलकुंडा इलाके में स्थित कुतुब शाही शासकों के मकबरे पर गए। यह मकबरे आमतौर पर सात मकबरों के नाम से प्रसिद्ध है और इनका निर्माण ईरानी स्थापत्य कला के आधार पर किया गया है। ये थे इस सप्ताह के मुख्य समाचार। अगले सप्ताह फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।